देहरादून में नेत्र रोगियों की संख्या में दिवाली के बाद से इजाफा देखने को मिला है। आपको बता दें कि अक्सर त्योहारों में पटाखे जलाते वक्त आँखों में बारूद और धुआँ जाने से चोट लगने का खतरा लगातार बना रहता है। वहीं गंभीरता से इस बात को न लेने पर अंजाम बेहद खतरनाक भी साबित हो सकता है। इस दौरान नेत्र विभाग के एसोसिएट प्रोफेसर सुशील ओझा ने बताया कि दिवाली के बाद अक्सर ही ऐसे मरीजों की संख्या में इजाफा देखने को मिलता है। देहरादून से अवनीश गुप्ता की रिपोर्ट।
दिवाली में जो अभी आपको पता ही है, एक बड़े लेवल का त्यौहार है, बहुसंख्यक समाज के लोग इसको मनाते हैं। तो इसमें ज़्यादातर इंजरीज़ का भी खतरा होता ही है, क्योंकि पटाखे होते हैं। तो अभी हमारे पास इंजरी के केसेस आ रहे हैं। पटाखे कोई चला रहा है या कोई बगल में खड़े होकर देख रहा है, कोई कंकड़ उछल के उसकी आँख में लग जा रहा है। और उसके बाद आज जैसे धुएँ और धूल मिट्टी भी काफ़ी हो गई है, तो उससे एलर्जी और जलन के शिकायत वाले मरीज़ भी लगभग 20 परसेंट हमारे पास आ रहे हैं।